अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. FOMC की मीटिंग रिलीज़ हो चुकी है मिनट्स और इंटरेस्ट रेट पास हो चुका है, ठीक है व्यूअर्स। अभी भी न्यूज़ आई है FOMC की मीटिंग के। अभी मैं आपको ट्वीट भी दिखाता हूँ, न्यूज़ अपडेट्स भी दिखाता हूँ, प्राइस चार्ट भी दिखाता हूँ आपको। आज बिटकॉइन की प्राइस ने गिरना था लेकिन स्टेबल हो गई है इस न्यूज़ की वजह से, और पॉजिटिव न्यूज़ है व्यूअर्स, काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। ये तो बिटकॉइन का चार्ट है। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ न्यूज़, ठीक है। FOMC updates and be the first. अच्छा ये ये व्यूअर्स देखें, Bitcoin magazine, Federal Reserve pauses interest rate hikes, ठीक है। इंटरेस्ट रेट पास कर दिया गया है, मतलब नेक्स्ट मीटिंग तक, जो नेक्स्ट FOMC की मीटिंग होगी ना उसमें क्या होगा वो तो नेक्स्ट मीटिंग में ज़ाहिर बातें पता चलेगा। तो इंटरेस्ट रेट अभी पास हो चुका है। अभी अगर हम देखें तो हर तरफ यही न्यूज़ चल रही है, ठीक है। ये देखें व्यूअर्स, the FOMC meeting. अच्छा ये तो आ, मीटिंग से पहले अभी मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर हम देखें मज़ीद अपडेट्स अगर हमारे पास आती हैं, बिटकॉइन के चार्ट आ रहे हैं, ठीक है। ये मैं आपको दिखाता हूँ, Bitcoin at sixty three thousand and seven hundred in the coming months. ये तो व्यूअर्स लॉन्ग टर्म एक चार्ट है। चलें ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखें डिफरेंट साइकिल्स दिए हुए हैं। फर्स्ट साइकिल, ठीक है, ये फर्स्ट साइकिल है, ठीक है। ये देखें फर्स्ट साइकिल इस तरह का गया था, ठीक है। उसके बाद फिर सेकंड साइकिल को आप देख लें, ये सेकंड साइकिल है, ये देखिए व्यूअर्स, ठीक है, सेकंड साइकिल। और उसके बाद थर्ड साइकिल भी हमने देखा, ठीक है, ये थर्ड साइकिल हो गया। और इसके बाद अभी फोर्थ साइकिल है, तो उसके मुताबिक ये कहता है कि यूँ जाएगी, तो ये देखें कहाँ तक जा रही है, ये दो लाख ढाई लाख डॉलर पर बिटकॉइन तक व्यूअर्स प्राइस जा रही है, ठीक है। और ये मैं आपको बता दूँ व्यूअर्स, ये जो दो लाख से ढाई लाख डॉलर पर बिटकॉइन प्राइस है व्यूअर्स, ये बड़ा ही आसान हो जाएगा ये टारगेट अगर ईटीएफ से अप्रूव हो जाते हैं, ठीक है। क्योंकि ईटीएफ्स जब अप्रूव हो गए तो व्यूअर्स बहुत बड़ी डिमांड आएगी और ये टारगेट आसानी से अचीव हो सकता है ईटीएफ्स के बाद। आप खुद सोच लें ईटीएफ से अप्रूव होते हैं तो फिर पीछे जब डिमांड होगी मार्केट में, आपको पता है बहुत कम, टू मिलियन से भी कम बिटकॉइन है जो कि मार्केट में ट्रेडिंग के लिए, बाइंग के लिए अवेलेबल है। बाकी सब तो लोगों के पास है, उन्होंने अपने पास स्टोर किए हुए हैं, कोई बेचने को तैयार नहीं है, ठीक है। तो बात हो रही थी FOMC की, ठीक है। साथ में जो बाकी लॉन्ग टर्म चार्ट्स है वो भी डिस्कस करेंगे। Bitcoin is wiping out the leveraged traders on both the long and the short side. अच्छा ये व्यूअर्स बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये आपके साथ भी शेयर करना लाजमी है। हमेशा आप बिटकॉइन की जो प्राइस है ना, इस पर स्टॉप लगा हुआ है। एक्चुअली इस टाइम पे ये जो साइडवेज मूवमेंट होती है ये इस वक्त लॉन्ग्स को भी वाइप कर रहा होता है और शॉर्ट्स को भी वाइप्स कर रहा होता है, वाइप कर रहा होता है, ठीक है। जिन्होंने लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशन लगाई हुई थी हाई लेवरेजेस के साथ, thirty x, forty x, fifty x leverage जिन्होंने लगाए होते हैं ना, रिस्की लेवरेज, ये उनको वाइप आउट कर रहा होता है, मतलब इसका ये है, ठीक है व्यूअर्स। इसके अलावा ये भी व्यूअर्स एक पैटर्न बन रहा है अभी, ठीक है। तो इस पैटर्न के मुताबिक बिटकॉइन की प्राइस को हिस्ट्री में, हिस्ट्री के मुताबिक अभी मज़ीद इसको ऊपर जाना चाहिए। ये देखें व्यूअर्स, ठीक है, ये जो येलो आपको सर्कल नज़र आ रहा है ना, 2019 में ऐसे ही हुआ था और अभी बिल्कुल वैसे ही सर्कल टाइप फिर बन गया है, सर्कल वाला एरिया फिर इस तरह बन गया, तो अभी यहाँ से ऊपर जा सकती है, ठीक है व्यूअर्स। जो भी अपडेट्स आ रही हैं बिटकॉइन की, जो भी शेयरिंग जो एक्सपर्ट कर रहे हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ दिखाता जा रहा हूँ, ठीक है ना। ये देखें viewers, FOMC Fed leaves rates unchanged at 5.25% to 5.5%, ठीक है। ये है आज की इम्पोर्टेंट न्यूज़, 5.25% टू 5.5% जो कि पिछला रेट था, ठीक है, इंटरेस्ट रेट था वही है अभी तक, ठीक है। अब इंटरेस्ट रेट व्यूअर्स क्यों बढ़ाया जाता है, ठीक है, मैं आपको कई दफ़ा ये बता चुका हूँ, अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब है तो मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ व्यूअर्स। ये होता है महंगाई को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। अच्छा, आप पिछले 2-3 महीनों से अगर आप मेरे चैनल फॉलो कर रहे हैं तो मैं आपको बार बार ये FOMC, CPI, महंगाई, यूएसए की ये मैं आपको रेगुलर बताता हूँ। अगर आपको याद होगा पिछले 2-3 महीने से तो इन्फ्लेशन इंक्रीज़ हो रही है, सीपीआई में इंक्रीज़ आया है, ठीक है। तो फिर क्या वजह है कि इंटरेस्ट रेट उन्होंने पास कर दिया? अब यहाँ पर इंक्रीज़ करना चाहिए था, ठीक है। पिछली मीटिंग में थोड़ा बहुत इंक्रीज़ किया है। व्यूअर्स, मसला ये है कि महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हर टाइम इंटरेस्ट रेट ही बढ़ाते जाओ तो ये ऐसा नहीं होता, ठीक है। हर टाइम आप नहीं बढ़ा सकते, आपने बैंक्स को भी देखना होता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को भी देखना होता है, उन पे प्रेशर आता है, ठीक है। जब आप हर टाइम इंटरेस्ट रेट ही बढ़ाते रहेंगे तो फिर उन पे प्रेशर आता है बैंक्स पे, तो इसलिए ये डिसीजन इतना आसान डिसीजन नहीं होता, ठीक है। इसमें बड़ा सोच समझ के काम करना पड़ता है। तो आज महंगाई इंक्रीज़ होने के बावजूद भी इन्होंने पास रखा हुआ, उसकी वजह है कि बैंक्स व्यूअर्स ऑलरेडी आपको पता होगा, अमेरिकन बैंक्स ऑलरेडी कुछ कोलाप्स हो चुके हैं और बकाया भी कोलाप्स होने के बिल्कुल करीब हैं। तो अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो बैंक्स पर बहुत बहुत ज़्यादा व्यूअर्स प्रेशर आता है। ये FOMC की मीटिंग, ये देखें व्यूअर्स, ये कैंडल बनी है थोड़ी देर पहले 4 आवर पर, ये मैंने चार्ट पे ख़ुद भी देखी है, अगर आपने नहीं देखी तो आप देख सकते हैं, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। The FOMC meeting is in a few minutes. ये FOMC meeting से पहले व्यूअर्स एक बड़ी कैंडल बनी थी। Do not trade the news, you can trade breaking resistance support दो, ठीक है ना। न्यूज़ सपोर्ट व्यूअर्स, बात इसकी बिल्कुल ठीक है, न्यूज़ को ट्रेड करना बहुत रिस्की होती है, ठीक है।
ये यहाँ पर व्यूअर्स अभी आपको दिखाता हूँ मैं, ठीक है ना, ये चार्ट ओपन है। ये देखिए व्यूअर्स फोर आवर कैंडल, ठीक है, ये नज़र आ रही है, ये देखें, ये जो रेड कैंडल है देखें पैंतीस हज़ार दो सौ तक प्राइस गई थी, ठीक है। अगर हम वन आवर कैंडल को ये देखें व्यूअर्स, अब बहुत क्लियर नज़र आ रहा है, ठीक है। वो देखिए व्यूअर्स पैंतीस हज़ार दो सौ तक प्राइस गई है, ये यहाँ तक आई है, ठीक है ना, इतनी बड़ी कैंडल। उसके बाद वापस व्यूअर्स चौंतीस हज़ार तक आई, ठीक है, लेकिन अब फिर ऊपर जा रही है। ये व्यूअर्स न्यूज़ से आधा घंटा पहले व्यूअर्स काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग हुई है, इस क्वालिटी का काफ़ी सारे लोगों ने हो सकता है फ़ायदा भी उठाया होगा, काफ़ी सारे लोगों को नुकसान भी हुआ होगा। अच्छा, क्या इथीरियम में हुआ है ऐसा? जी हाँ बिल्कुल व्यूअर्स, इथीरियम में भी इसी तरह की कुछ सिचुएशन देखी गई है। अच्छा व्यूअर्स, इथीरियम काफ़ी स्टेबल लग रहा है, ठीक है। ये देखिए व्यूअर्स, इथीरियम की प्राइस अठारह बीस पर है अभी, ठीक है, और अठारह बत्तीस से वापस होकर आई है और अठारह बीस काफ़ी स्टेबल प्राइस है व्यूअर्स। अच्छा, बी एन बी को देखिए व्यूअर्स, बी एन बी की थोड़ी सी पोजीशन वीक है व्यूअर्स, अभी तक बी एन बी में वीकनेस है, ठीक है। बाकी कार्डानो है तो कार्डानो में भी वीकनेस है, अभी इतना ज़्यादा कोई पावर शो नहीं कर रहा। हाँ, सोलाना को अगर हम देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, सोलाना ने व्यूअर्स वाओ व्यूअर्स 46.9 तक टच करके आया सोलाना व्यूअर्स, ठीक है। अच्छा व्यूअर्स, एक बात मैं आपको बताऊं, आपको याद होगा मैंने सोलाना पे वीडियो बनाई थी, आपको मैंने बताया था कि मेरे पास सोलाना है, मैं इन्वेस्टेड हूँ, मैंने उस पर टेक्निकल एनालिसिस की वीडियो भी बनाई थी, आप उसको देख लें बेशक, उस वीडियो पे आप जाएं, मेरे चैनल पे जाएं, आप वो वीडियो देख लें। सोलाना का टेक्निकल एनालिसिस किया था और बिल्कुल यही प्राइस प्रेडिक्शन मैंने की थी, और आज देख लें बिल्कुल वैसे ही प्राइस जा रही है ऊपर। और मैंने आपको कहा था कि मेरे पास तकरीबन साढ़े पाँच सौ छः सौ डॉलर के सोलाना थे उस वक्त, अभी उनकी वैल्यू हो गई है तेरह सौ डॉलर, ठीक है, यानी मेरा प्रॉफिट हंड्रेड परसेंट से भी इंक्रीज़ कर गया। ये होता है एक अच्छा टेक्निकल एनालिसिस, एक अच्छे आइडिया शेयर करना, मैंने आपके साथ अपने चैनल पे शेयर किया था, ठीक है। तो इस तरह के आइडियाज़ मैं शेयर करता हूँ, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी इस तरह की अपॉर्चुनिटी नेक्स्ट जो अब अपॉर्चुनिटी है व्यूअर्स, वो सोलाना में तो है ही है, सोलाना ज़ाहिर बात है आगे बहुत ऊपर जाएगा। अभी थोड़ा सा शॉर्ट टर्म के लिए अब करेक्शन होगी, लेकिन जो नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी जो मुझे नज़र आ रही है वो कार्डानो में, A D A Cardano coin में, ठीक है, क्योंकि कार्डानो में अभी तक इतना बड़ा पंप ड्यू है, अभी तक इतना बड़ा पंप नहीं आया, ठीक है ना, कार्डानो में एंड इथीरियम में, ठीक है। ये देखिए व्यूअर्स, अगर मैं आपको कार्डानो का वीकली चार्ट बताऊँ ना, तो ये देखें व्यूअर्स, कार्डानो में अभी पंप ड्यू है, ठीक है, अभी तक नहीं आया, ये देख रहे हैं ना आप वीकली चार्ट में बिगर लेवल पर अगर हम देखें। इसी तरह अगर मैं इथीरियम को देखूँ व्यूअर्स, तो इथीरियम में भी व्यूअर्स कोई इतना बड़ा पंप नहीं आया, ये देखें। हाँ, बड़ा पंप अगर आया है तो बिटकॉइन में आया है, ये देखें बिटकॉइन में काफ़ी अच्छा पंप आया है, ठीक है। तो इथीरियम एंड कार्डानो में अभी बिग पंप ड्यू है। सोलाना में तो ऑलरेडी आ चुका है, मैं आपको बता चुका हूँ अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है। सोलाना में काफ़ी बड़ा पंप आया है।
किधर गया यार सोलाना, किधर गया, दोबारा आपको दिखाता हूँ मैं। सोलाना ये देखिए व्यूअर्स, वीकली चार्ट में काफ़ी बड़ा पंप आ चुका है, ठीक है। अच्छा, अभी यहाँ से व्यूअर्स करेक्शन हो सकती है सोलाना में, उसकी वजह ये कि आगे देखें रेजिस्टेंस आ गया हंड्रेड मूविंग एवरेज, ये देख रहे हैं ना आप, अभी आपको मैं दिखाता हूँ ये वाला देखें, ये purple line hundred moving average, ये रेजिस्टेंस आ चुका है, तो इसलिए यहाँ पर अब थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट रिस्की हो सकता है, ठीक है। अच्छा व्यूअर्स, तो FOMC की बात हो रही थी, उसकी वजह से बिटकॉइन की मार्केट पर अभी आप देख रहे हैं थोड़ा सा इफेक्ट है। वॉलेटिलिटी व्यूअर्स इस टाइम पे काफ़ी होती है, कभी पॉजिटिव होती है कभी नेगेटिव होती है, लेकिन आज कोई न्यूट्रल टाइप वॉलेटिलिटी नज़र आ रही है। और अभी FOMC के जो मिनट्स आए हैं काफ़ी अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ थी। ये देखिए व्यूअर्स, ये एक रेक्टेंगल टाइप थी, असेंडिंग नहीं रेक्टेंगल, हाँ जी बिल्कुल सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल ट्रायंगल, ठीक है। तो ये भी ब्रेक होने की कोशिश कर रही है। इसके मुताबिक अभी चौंतीस हज़ार छः सौ से अगर प्राइस ऊपर जाती है तो ये ब्रेक हो जाएगी, ठीक है। ये एम एम क्रिप्टो हैं, ठीक है ना, इनके यूट्यूब चैनल भी है, आप शायद जानते हो इनको, इन्होंने ये शेयर किया हुआ है। अब FOMC की अर्जेंट, अच्छा ये वही FOMC की मीटिंग है, ठीक है। तो व्यूअर्स जो न्यूज़ आई है, असल में आपको बताने का मकसद है कि जो न्यूज़ आई है वो काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अगर हम देखें मंथली जो क्लोज़ हुआ है ना, अक्टूबर को जो मंथली क्लोज़ हुआ है व्यूअर्स, वो 2023 का हाईएस्ट क्लोज था व्यूअर्स, एंड ये बहुत बुलिश न्यूज़ है, ठीक है। ये यहाँ पर ये देखें ना, अच्छा चलें, ये तो इसने ट्विटर पर शो किया ना, ठीक है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ चार्ट पर। जी हाँ, ये व्यूअर्स काफ़ी बुलिश एक सिग्नल है। मंथली चार्ट पर अगर हम जाएँ ना, वन मंथ चार्ट, ये देखें व्यूअर्स 2023 का हाईएस्ट मंथली कैंडल क्लोज, ये देखें व्यूअर्स, ये देखें मंथली कैंडल, ये इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल क्लोज हुई है, ठीक है। ये हाईएस्ट इस 2023 का कैंडल क्लोज हुई है और देखें व्यूअर्स मुसलसल प्राइस ऊपर जा रही है, ठीक है। अब यहाँ से हो सकता है कुछ अरसा साइडवेज या डायरेक्ट, ये तो अब आने वाला टाइम बताएगा कि कितना मनी फ्लो आता है, ठीक है। इन्वेस्टर पे डिपेंड करता है व्यूअर्स, सारा इन्वेस्टर व्यूअर्स ज़ाहिर बात है इन्वेस्टर की मार्केट है ना, क्रिप्टो करेंसी या कोई भी इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टिंग की मार्केट हो, इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करता है, डिमांड सप्लाई पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगर यहाँ से अब इन्वेस्टमेंट आती है, FOMC की मीटिंग में काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ आई है अभी, और आगे जो ETF की न्यूज़ है वो भी काफ़ी पॉजिटिव आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ETF approval के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो market is overall bullish. See you in the next video.